नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official channel और इस पे मैं आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। इस चैनल पे देखिए आपको General Awareness से रिलेटेड एक्सक्लूसिव वीडियो देखने को मिलते हैं। तो ये आपको सीरीज चलाई जा रही है HAL में जो डिज़ाइन ट्रेनिंग और मैनेजमेंट ट्रेनिंग का रिक्रूटमेंट निकला है, उसी के रिगार्डिंग इसमें General Awareness के जो 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसका प्रिपरेशन टॉप 1000 क्वेश्चन के माध्यम से करवाया जा रहा है। तो ये आपको पांचवा लेक्चर है, इससे पहले के लेक्चर आप नहीं देख पाए हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आपको सारी वीडियो देखना है और अपना नोट्स भी साथ में बनाते चलना है, जो भी मैं एक एक्स्ट्रा फैक्ट बताता हूँ, ताकि आप उसको रेगुलर समय पे रिवीजन करते रहेंगे और रिवीजन करते रहेंगे तभी आप सफलता निश्चित रूप से हासिल कर पाएंगे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कुछ समय के बाद मिलेगा आंसर के साथ। तो यहाँ पर देखिए एग्जाम डेट भी आपको याद रखना है, 24 और 25 अप्रैल को यहाँ पर एग्जाम डेट रखा गया है और इससे पहले इस सीरीज आपको कंप्लीट करा दी जाएगी। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 41 है कि the award given to the best coach among coaches of all the different games is known as. तो देखिए द्रोणाचार्य अवार्ड पौराणिक कथाओं में मेंशन है द्रोणाचार्य जी का, तो इसको आपको ध्यान रखना है कि द्रोणाचार्य अवार्ड ही दिया जाता है जो बेहतरीन कोच होते हैं अपने फील्ड में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए, द्रोणाचार्य अवार्ड, और ये अवार्ड 1985 से दिया जा रहा है। और एक देखिए अर्जुन पुरस्कार है जो कि 1961, 1961 से दिया जा रहा है खिलाड़ियों के जो तीन पिछले तीन साल के बेहतरीन प्रदर्शन के आधार पे। एक हो है आपको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो कि खेल का सबसे बड़ा पुरस्कार है, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से दिया जा रहा है, इसको आपको ध्यान रखना है। उसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि refers to the money that has already been spent and which can not be the recovered, यानी कि वैसा मनी जो कि स्पेंड किया जा चुका है और उसको रिकवर होने की कोई भी चांस नहीं है, उसको बोलते हैं संक कॉस्ट। करेक्ट आंसर यहाँ पर सी होगा, संक कॉस्ट। अब देखिए क्वेश्चन है कि which Rajput ruler of the Mewar in 1576 fought the battle of the Haldi Ghati and then fled the fled field on his horse Chetak. तो देखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चन बनते हैं कि महाराणा प्रताप के जो घोड़ा का नाम था क्या था, तो चेतक था। ये भी क्वेश्चन आपसे इंपॉर्टेंट है, ये भी बन सकता है। और बैटल ऑफ हल्दी घाटी लड़ा गया था यहाँ पर आपको राजा मानसिंह और महाराणा प्रताप के बीच में, इसका करेक्ट आंसर होगा डी महाराणा प्रताप। महाराणा प्रताप इसका करेक्ट आंसर होगा कि जो राजपूत रूलर थे 1576 में वो फ्लेड हो गए थे the field on his horse Chetak. अब देखिए बैटल ऑफ हल्दी घाटी जो कि पंद्रह जून पंद्रह सौ छिहत्तर, सॉरी अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर को लड़ा गया था Rana of Mewar Maharana Pratap Singh and Mughal emperor Akbar force led by the Mansingh first of Amber. इसका आपको ध्यान रखना चाहिए।
अब क्वेश्चन है कि as of March 2021 who was the chief of the Indian army. तो देखिए चीफ ऑफ इंडियन आर्मी कौन है, तो यहाँ पर आपको मनोज मुकुंद नरावने हैं इसका करेक्ट आंसर। तो सी। अब देखिए एक और पोस्ट जो है क्रिएट की गई थी C D S, that is a chief of the defence staff, उसके फर्स्ट चीफ कौन बने हैं, तो जनरल बिपिन रावत। जनरल बिपिन रावत जो कि ऑप्शन बी में देखने को मिल रहा है, ये भी है first C D S chief of the defence staff. उसके देखिए chief of the naval staff कौन है, तो Karambir Singh. Karambir Singh chief of the naval staff है और chief of the air staff है राकेश कुमार सिंह भदौरिया। राकेश कुमार सिंह भदौरिया यानी कि आर के एस भदौरिया। और देखिए आप फोटो से भी पहचानिए, ये है आपको मनोज मुकुंद नरावने, ये हैं आपको करमबीर सिंह और ये हैं आर के एस भदौरिया, जो कि तीनों सेनाओं के प्रमुख हैं। देखिए which is the correctly match option of the captain of the cricket team and year of the world cup victory. तो देखिए उन्नीस सौ तिरासी के जो वर्ल्ड कप के कैप्टन थे इंडिया के कपिल देव थे और उन्हीं की कप्तानी में उन्नीस सौ तिरासी में वनडे क्रिकेट विश्व कप का पहला खिताब भारत ने जीता था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी। अब देखिए 2011 में ऑस्ट्रेलिया टीम के कैप्टन थे यहाँ पर, लेकिन इन्होंने जो है जीता नहीं था। भारत के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में भारत ने 2011 में क्रिकेट वर्ल्ड कप का खिताब जीता था। उसके देखिए उन्नीस सौ छियानवे में नहीं बल्कि उन्नीस सौ तिरानवे में इमरान खान की कप्तानी में पाकिस्तान वर्ल्ड कप विजेता रहा था। और माइकल क्लार्क 2015 की जो वर्ल्ड कप विनिंग टीम थी ऑस्ट्रेलिया, उसके कप्तान थे माइकल क्लार्क। तो इसका आपको पता होना चाहिए। उसका देखिए who wrote the book my experiment with truth, तो ये किनकी बुक है लिखी हुई, तो ये है आपको महात्मा गांधी की। महात्मा गांधी की ऑटोबायोग्राफी है यानी कि आत्मकथा है माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा डी। तो देखिए ये क्वेश्चन आपसे इस रूप में भी पूछा जा सकता है कि महात्मा गांधी के ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है, तो ऑप्शन में अगर होता माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ तो ये भी क्वेश्चन आपको उलट कर भी पूछा जा सकता है, तो आपको उस रूप में भी याद रखना होगा। क्वेश्चन है कि national sports day of India is celebrated on twenty ninth of August every year in honour of which sports person. तो यह है आपको हॉकी के जादूगर यानी कि बिजार्ड द बिजार्ड के नाम से मशहूर मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस उनतीस अगस्त को हर साल नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में मनाया जाता है और इनका जन्म उनतीस अगस्त उन्नीस सौ पाँच को हुआ था, ये आपको पता होना चाहिए, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ पाँच को मेजर ध्यानचंद। अब देखिए इनके अंडर में यहाँ पर देखिए जब टीम में खेलते थे तो उस समय भारतीय हॉकी टीम तीन बार ओलंपिक में गोल्ड मेडल हासिल किया था। उन्नीस सौ अट्ठाईस के एम्स्टर्डम ओलंपिक में, उन्नीस सौ बत्तीस के लॉस एंजलिस ओलंपिक में और उन्नीस सौ छत्तीस के बर्लिन ओलंपिक में भारतीय टीम ने गोल्ड मेडल जीता था। और दो हज़ार इक्कीस में भी दो हज़ार बीस के जो स्थगित टोक्यो ओलंपिक होने वाला है उसके लिए भारतीय टीम ने क्वालिफाई कर लिया है। अब देखना होगा कि वहाँ पर प्रदर्शन कैसा रह पाता है। इसका आपको ध्यान रखना है कि दो हज़ार बीस का ओलंपिक गेम टोक्यो में होने वाला है, जापान में, जो कि स्थगित होकर दो हज़ार इक्कीस में होने जा रहा है।
अब देखिए which are the biodiversity hot spot of India. तो देखिए biodiversity hot spot of India दिए गए ऑप्शन में से कौन कौन है? तो वेस्टर्न घाट भी है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया भी है और सुंदर लैंड भी है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा D, A, B and C are the biodiversity hot spot in India. अब देखिए according to the Conservation International region must fulfil the two criteria to qualify the hot spot. इसके लिए क्या क्या क्राइटेरिया है? दो क्राइटेरिया मेन है। तो इसमें क्या है कि 30% जो इसके ओरिजिनल हैबिटेट है वो थ्रेटेंड में है, और उसके बाद 1500 species of the vascular plant that is should have a high degree of endemism में है, तब जाकर यहाँ पर इसको हॉट स्पॉट डिक्लेयर किया जाता है। और भारत में चार हॉट स्पॉट हैं, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि भारत में कितने हॉट स्पॉट हैं, उनका नाम क्या है। तो हिमालय रीजन में है, इंडो बर्मा रीजन जो कि आपको नॉर्थ ईस्ट इंडिया है, उसके बाद वेस्टर्न घाट है और सुंदरलैंड है। तो ये चार रीजन आपको इंडिया में हॉट स्पॉट डिक्लेयर किया गया है। अब देखिए क्वेश्चन है कि the transformation curve is also known as, तो ट्रांसफॉर्मेशन कर्व को और किस नाम से जाना जाता है? तो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के नाम से भी जाना जाता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर सी सही होगा। ध्यान रखिएगा transformation curve is also known as production possibility curve. Next question है कि भगता परब, जो भगता परब है एक ट्राइबल फेस्टिवल है that is celebrated between the period of spring and the summer originated in the state of, यानी कि कुल मिलाकर कहा जा रहा है कि भगता परब है जो कि एक ट्राइबल फेस्टिवल है, ट्राइबल फेस्टिवल है यानी कि जनजातीय पर्व है जो कि स्प्रिंग और समर के बीच में मनाया जाता है, वो किस राज्य से ओरिजिनेट हुआ था? तो यह है आपको करेक्ट आंसर डी झारखंड में। तो झारखंड से ये ओरिजिनेट हुआ है भगता पर्व जो कि एक ट्राइबल फेस्टिवल है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए 50 क्वेश्चन हो चुके हैं और इसी तरह से ये सीरीज आपको 1000 क्वेश्चन तक ले जाकर खत्म होगी। उसके बाद कुछ नया और भी सीरीज यहाँ पर स्टार्ट की जाएगी। तो इस चैनल पे आपको देखिए जीके से रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट वीडियो आपको मिलेगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। सो थैंक यू गाइज, इस वीडियो में इतना ही।